Welcome to the third lecture of week four. तो लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि कंटिजेंसी टेबल क्या होता है, कंटिजेंसी टेबल को कैसे क्रिएट करते हैं और अगर हमारे पास कोई भी दो बाइवेरिएट डेटा गिवन है तो हम उसको कंटिजेंसी टेबल में कैसे समराइज कर सकते हैं, राइट। तो अब हम इस लेक्चर में देखेंगे कि कंटिजेंसी टेबल को यूज़ करके हम कैसे किसी भी दो categorical वेरिएबल के बीच एसोसिएशन चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक जो हम देखेंगे वो है रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी का, राइट। तो रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी में जाने से पहले हम एक बार रिकॉल करते हैं कि हमारा रिलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या था। तो जब हम सिंगल वेरिएबल की बात कर रहे थे तो उस टाइम हमने देखा था कि रिलेटिव फ्रिक्वेंसी जो है वो होता है frequency divided by total number of observations, right. तो ये हमारा रिलेटिव फ्रिक्वेंसी होता है। तो अगर हमारे पास फ्रीक्वेंसी गिवन है, अगर हमारे पास डेटा सेट है और उसकी कैटेगरीज की फ्रीक्वेंसी गिवन है और हम जानते हैं हमारे पास टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हैं, तो हम रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब जब हमें रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करनी है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले हमें चाहिए उसके लिए कंटिजेंसी टेबल। तो लास्ट लेक्चर में हमने दो कंटिजेंसी टेबल देखा था। तो जो पहला कंटिजेंसी टेबल था वो था gender versus ownership of smartphone. तो वो टेबल हमारा कंटिजेंसी टेबल कैसा था, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये हमारा कंटिजेंसी टेबल था, राइट। ये हमारा कंटिजेंसी टेबल था और यहाँ पे हमारा हम दो हमारे पास दो कैटेगरीज है, जेंडर है और एक ओनरशिप ऑफ स्मार्टफोन है। तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ फीमेल्स 44 थे, मेल 56, नंबर ऑफ पीपल जो स्मार्टफोन ओन करते हैं वो 24 और जो स्मार्टफोन सॉरी जो स्मार्टफोन ओन नहीं करते वो 24 है और जो स्मार्टफोन ओन करते हैं वो 76 है, राइट। तो हम इसको लिख लेते हैं इस टेबल में। तो से ओनरशिप एंड जेंडर, तो जेंडर में हमारा आ गया female and male and ownership में यस एंड नो, तो नो यस और यहाँ पे टोटल। तो ओके, सो ये नंबर था 44, ये था 56, राइट, 24 एंड 76।
Twenty four and seventy six अब फीमेल और मेल मीन्स ये अब फीमेल कितने फीमेल पॉपुलेशन में से कितने मोबाइल फ़ोन ओन कर रहे हैं और नहीं कर रहे वो नंबर क्या था? तो वो है ten fourteen right so ten fourteen ये हो गया थर्टी फोर और ये हो गया फोर्टी टू तो ये हमारे पास कंटिजेंसी टेबल था राइट तो अब ये क्या है? ये हमारा forty four plus fifty six forty four plus fifty six hundred है और twenty four plus seventy six hundred है। तो ये जो हमारा लास्ट कॉलम है, ये हमारा है रो टोटल राइट तो हम इस रो को ऐड करके ten plus thirty four forty four है fourteen plus forty two fifty six है। और ये जो लास्ट रो देख रहे हैं हम, वो है हमारा कॉलम टोटल राइट तो कॉलम टोटल यहाँ पे क्या है? तो ten plus fourteen twenty four thirty four plus forty two seventy six right so ये जो हमारा कॉलम टोटल है, वो ये दे रहा है कि यहाँ पे जो ट्वेंटी फोर है, ये दे रहा है कि कितने लोग स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे हैं। जो सेवेंटी सिक्स है, वो ये दे रहा है कि कितने लोग स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं राइट अब फोर्टी फोर जो नंबर है, वो ये दे रहा है कि कितने फीमेल हमारे पॉपुलेशन में है और कितने मेल हमारे पॉपुलेशन में है। तो ये हमारा कंटिजेंसी टेबल था। अब हम आगे बढ़ते हैं। सो, यहाँ पे हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है कि कितने प्रोपोर्शन टोटल पार्टिसिपेंट के स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं राइट तो जब हम अपने टेबल में जाते हैं तो यहाँ पर देखते हैं कि हमारे पास हंड्रेड पीपल हम हमारे पास टोटल पार्टिसिपेंट हंड्रेड है और उसमें से seventy six people smartphone own कर रहे हैं राइट तो हमारा प्रोपोर्शन क्या हो जाएगा? Seventy six by hundred okay अब अगर हम पूछे कि कितने कि टोटल पार्टिसिपेंट्स का क्या प्रोपोर्शन स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहा तो वो क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे 24 पार्टिसिपेंट स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे हैं तो हमारा प्रोपोर्शन हो जाएगा 24 बाई हंड्रेड ओके अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what proportion of female participants own a smartphone मतलब कि फीमेल पार्टिसिपेंट का कितना प्रोपोर्शन स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं? तो हमारे total number of female participant 44 है राइट अब इस 44 में से कितना इस 44 का कितना परसेंट स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं? तो वो है 34 बाई तो 34 पीपल स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं फीमेल में से, ये हो जाएगा 34 बाई 44 देन अगर हम पूछे कि फीमेल पार्टिसिपेंट में से कितना प्रोपोर्शन फीमेल पार्टिसिपेंट के कितने प्रोपोर्शन स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे हैं तो ये हो जाएगा टेन अपॉन फोर्टी फोर इसी तरह से अगर हम मेल प्रोपोर्शन की बात करें मेल पॉपुलेशन की बात करें तो हमारे पास टोटल मेल पॉपुलेशन 56 था 56 थे। तो 56 में से 14 मेल पार्टिसिपेंट स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं और 42 स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं। तो ये जो प्रोपोर्शन हो जाएगा स्मार्टफोन ओन नहीं करने का वो है 14 बाई फिफ्टी सिक्स और ये हो जाएगा 42 डिवाइडेड बाई 56 ओके अब हम नेक्स्ट आते हैं। ओके सो ये हमारा कंटिजेंसी टेबल था। तो इस कंटिजेंसी टेबल में हमने देखा कि 44 फीमेल पार्टिसिपेंट है फिफ्टी सिक्स मेल पार्टिसिपेंट है 24 स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं 76 स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं और उसमें से 10 बाई 44 प्रोपोर्शन जो है फीमेल का वो स्मार्टफोन नहीं ओन कर रहे हैं thirty four by forty four proportion female में से स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं। मेल पार्टिसिपेंट में से 14 बाई 56 स्मार्टफोन नहीं ओन कर रहे हैं 42 बाई 56 स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं और टोटल पॉपुलेशन में से हमारे twenty four percent people smartphone own कर रहे हैं और seventy six percent sorry twenty four percent people smartphone own नहीं कर रहे हैं और seventy six percent people smartphone own कर रहे हैं राइट तो ये जो हम नंबर्स देख रहे हैं यहाँ पे तो ये जो हमारे नंबर्स है ten upon forty four thirty four divided by forty four fourteen divided by fifty six forty two divided fifty six तो ये नंबर क्या है? ये नंबर जो है उसको हम कहते हैं रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी तो ये हमारे हैं रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी ओके तो रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी की डेफिनेशन क्या हुई? रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी इज़ हम हर एक सेल फ्रीक्वेंसी को तो अगर हम कोई भी एक रो ले तो जैसे हम पहला रो ले तो जैसे हम पहला रो ले रहे हैं तो इसके हर एक सेल फ्रीक्वेंसी को हम इसके रो टोटल से डिवाइड करेंगे। तो अगर हमारा रो टोटल 44 था तो हम 10 को 44 से डिवाइड किए ट्वेंटी फोर को 44 से डिवाइड किए राइट और अगर हमारा रो टोटल 56 था तो हमने 40 14 को 56 से डिवाइड किया 42 को 56 से डिवाइड किया। और अगर हमारा रो टोटल 100 था तो हमने उसको 100 से डिवाइड किया और यहाँ 100 से डिवाइड किया। तो ये जो नंबर्स हैं हमारे, ये रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसीज दे रहे हैं। तो रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होता है? हम किसी भी रो में हर एक सेल फ्रीक्वेंसी को उसके रो टोटल से डिवाइड करते हैं और उसी जो हमारे पास नंबर आता है उसको हम रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कहते हैं।
ओके सो ये हमारा एग्ज़ाम्पल था रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी का। अब हम इसको परसेंटेज में देखें तो परसेंटेज में ये क्या दे रहा है? तो ten by forty four twenty two point seventy three है thirty four divided by forty four seventy six point two seven है। मतलब कि तो ये जो परसेंट में नंबर है, वो क्या डिनोट कर रहे हैं? तो अगर हम इस नंबर को देखें तो ये क्या कह रहा है कि 77 परसेंट फीमेल जो है वो स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं, जबकि 23 परसेंट फीमेल जो है वो स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे हैं। ये नंबर क्या है? कुछ 75 परसेंट मेल स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं और 25 परसेंट मेल स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे हैं। और हमारे टोटल पॉपुलेशन में 76 परसेंट पीपल स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं और 24 परसेंट पीपल स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे हैं। तो ये हमारा रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी डिनोट करता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। तो हमने लास्ट लेक्चर में दो एग्जाम्पल देखे थे, दो कंटिजेंसी टेबल देखा था। तो जो सेकंड कंटिजेंसी टेबल देखा था हमने, वो था इनकम वर्सेस ओनरशिप। तो इनकम वर्सेस ओनरशिप में हमने क्या देखा था कि हमारे पास तीन इनकम ग्रुप है, हाई, मीडियम एंड लो। और हम देख रहे थे कि इन तीनों लेवल में, हाई, मीडियम और लो इनकम लेवल में ओनरशिप का क्या ओनरशिप कैसा है, मीन्स ओनरशिप का क्या इफ़ेक्ट है, राइट। तो ये हम देखना चाहते थे। तो इस कंटिजेंसी टेबल में जो हमने रो टोटल किया तो 20 पीपल हाई इनकम ग्रुप से आ रहे हैं, 66 पीपल मीडियम इनकम ग्रुप से आ रहे हैं और 14 पीपल लो इनकम ग्रुप से आ रहे हैं। और टोटल हमारे पास 100 पार्टिसिपेंट्स थे अगेन। अब उसमें से 38 के पास मोबाइल फ़ोन नहीं था और 62 के पास मोबाइल फ़ोन था, राइट। तो 62 मोबाइल फ़ोन ओन कर रहे थे और 38 मोबाइल फ़ोन ओन नहीं कर रहे थे। अब यहाँ पे जब हम इसको परसेंटेज में लिख रहे हैं, इन रिलेटिव रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज को जब हम परसेंटेज में लिख रहे हैं तो हमारे पास क्या नंबर आ रहा है? हम देख रहे हैं कि हमारे पास 10 percent people high income group से स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं, जबकि 90 percent peoples high income group से स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं। मीडियम इनकम ग्रुप से कुछ 41 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं, जबकि 60 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं। और वहीं लो इनकम ग्रुप से हमारे पास कुछ 64 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे और 36 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन कर रहे थे। और हमारे टोटल पॉपुलेशन में से, टोटल पार्टिसिपेंट्स में से हमारे पास कुछ 38 परसेंट पार्टिसिपेंट थे जिन जो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे और 62 परसेंट पार्टिसिपेंट जो है वो स्मार्टफोन ओन कर रहे थे। तो ये था हमारा row relative frequency second contingency table के लिए। ओके, अब हम आते हैं कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी की तरफ। तो जैसे हमने हमारे जैसे हमने कंटिजेंसी टेबल के लिए row relative frequency find out किया, वैसे ही हम कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अब हम क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, तो पहला क्वेश्चन है what proportion of total participants are female and what proportion of smartphone owners are females. तो पहला क्वेश्चन क्या है कि टोटल पार्टिसिपेंट्स का क्या कितना प्रोपोर्शन फीमेल है और जितने भी स्मार्टफोन ओनर्स है उनके, उनमें से कितने प्रोपोर्शन जो है वो फीमेल का है, राइट। तो अब इसको आंसर करने के लिए हम फिर से कंटिजेंसी टेबल में जाते हैं, राइट। तो हमारा जो कंटिजेंसी टेबल है, अब पहले क्वेश्चन को आंसर करने के लिए, मतलब कि हमारे टोटल पार्टिसिपेंट का क्या प्रोपोर्शन, कितने प्रोपोर्शन फीमेल का है। तो यहाँ पे जब हम ओके, तो हमारे पास टोटल पार्टिसिपेंट्स कितने हैं, टोटल पार्टिसिपेंट्स है हंड्रेड, ओके। अब इनमें से कितने फीमेल है, तो इनमें से फीमेल है हमारे पास फोर्टी फोर। तो जब हमें प्रोपोर्शन निकालना है फीमेल का फ्रॉम टोटल पार्टिसिपेंट, तो हम क्या करेंगे, forty four by hundred, okay. और अगर हम ये निकालना चाहें कि टोटल पार्टिसिपेंट का कितना प्रोपोर्शन मेल है, राइट, तो वो क्या हो जाएगा, fifty six by hundred, okay. उसी तरह जब सेकेंड क्वेश्चन को हम आंसर करें तो ये है कि स्मार्टफोन ओनर में से कितने फीमेल्स हैं, कितना प्रोपोर्शन स्मार्टफोन ओनर का फीमेल है। तो स्मार्टफोन ओनर, तो हम देख रहे हैं कि स्मार्टफोन कुछ 76 पीपल जो है, कुछ 76 पार्टिसिपेंट स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं। इसमें से 34 फीमेल है और 42 मेल है। तो हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है कि कितने प्रोपोर्शन फीमेल्स है, तो वो हो जाएगा 34 अपॉन सेवेंटी सिक्स। और अगर हम पूछे कि कितना प्रोपोर्शन मेल का है, तो वो हो जाएगा 42 अपॉन सेवेंटी सिक्स, राइट। अब उसी तरह अगर हम पूछे कि जो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं उनमें से कितना प्रोपोर्शन मेल का है और फीमेल का है, तो वो हो जाएगा टेन अपॉन ट्वेंटी फोर और fourteen upon twenty four, right. तो अब जो ये हमने नंबर्स लिखे ten upon twenty four, fourteen upon twenty four, thirty four, तो ये नंबर्स हमारे क्या है, ये नंबर्स हमारे हो जाएंगे कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी, ओके। तो कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या हुआ? कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी होता है कि हम हर एक किसी भी कॉलम में, हमारा जो कंटिजेंसी टेबल है उसके हम किसी भी कॉलम में हम हर एक सेल फ्रिक्वेंसी को जब कॉलम टोटल से डिवाइड कर देते हैं तो वो हमारा नंबर कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी होता है। जैसे इस एग्जाम्पल में हमने हर एक कॉलम को उसके कॉलम टोटल हर एक सॉरी हर एक सेल हर एक सेल फ्रीक्वेंसी को हमने उसकी कॉलम टोटल से डिवाइड किया। तो ये था टेन अपॉइंट ट्वेंटी फोर, ये हुआ twelve fourteen upon twenty four, ये हुआ twenty four upon seventy six, ये हुआ forty two divided by seventy six, यहाँ पे forty four divided by hundred और ये fifty six divided by hundred. तो ये हमारे कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज हो गए। ऑलराइट, सो अब जब हम परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि हमारे पास कुछ 24 पीपल जो है, 24 पार्टिसिपेंट जो है वो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे। तो अब उस उस पॉपुलेशन में से जो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं उनमें से कुछ 42% पीपल जो है वो स्मार्ट कुछ 42% पीपल जो है वो फीमेल थे और 58% पीपल जो है वो मेल थे। अब जब हम बात करें कि स्मार्टफोन ओनर्स की बात करें तो वहाँ पे हमारे पास 76 पीपल स्मार्टफोन ओन कर रहे थे, जिसमें से आ, कुछ 44 परसेंट, फोर्टी टू और 44 और 45, कुछ 45 परसेंट पॉपुलेशन जो था उसमें से वो फीमेल का था और 55 परसेंट मेल का था। और जब हम टोटल की बात करें, टोटल पार्टिसिपेंट की, तो उसमें से कुछ 44 परसेंट पीपल जो है वो फीमेल थे और कुछ 56 परसेंट पीपल मेल पॉपुलेशन था हमारा, ठीक है। अब हम कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी जब सेकंड कंटिजेंसी टेबल के लिए देखेंगे तो उसके लिए हमारे पास ये रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज थे। तो इस इस फर्स्ट टेबल में हम देख सकते हैं uh, सारे कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज, और इस नेक्स्ट टेबल में हम क्या देख रहे हैं कि परसेंटेजेस क्या है। तो यहाँ पर हम क्या कह रहे हैं, अगर हम इसको रीड करें तो ये कह रहे हैं कि 38 पीपल में से जो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे उनमें से 5 परसेंट कुछ लोग high medium category high high income level से आ रहे थे, कुछ 71 परसेंट लोग मीडियम इनकम ग्रुप से आ रहे थे और कुछ 24 percent people low income group से आ रहे थे, राइट। और जब हम स्मार्टफोन ओनर ग्रुप की बात करें, मतलब वो ग्रुप जो स्मार्टफोन ओन कर रहा था उसमें से कुछ 29 परसेंट लोग स्मार्टफोन जो ओन कर रहे थे वो हाई इनकम कैटेगरी से आ रहे थे, कुछ 63 परसेंट लोग मीडियम कैटेगरी से आ रहे थे और कुछ 8 percent low eight to nine percent कुछ लो इनकम कैटेगरी से आ रहे थे। और ओवरऑल टोटल पार्टिसिपेंट में से हमारे 20 percent people high income category से थे, 66 परसेंट पीपल मीडियम कैटेगरी से थे और कुछ 14 percent people low income category से थे। ओके, तो इस सेक्शन में हमने क्या देखा? हमने देखा कि रिलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या होता है और हम रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी या फिर कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी किसी भी कंटिजेंसी टेबल में से कैसे कैलकुलेट करते हैं। अब हम नेक्स्ट देखेंगे कि इन कॉन्सेप्ट्स को यूज़ करके रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी और कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी को यूज़ करके हम किसी भी दो categorical वेरिएबल के बीच एसोसिएशन कैसे चेक कर सकते हैं, राइट। तो हमने क्या देखा था? हमने देखा था कि हमारा रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है वो होता है और maybe frequency by row total, और कॉलम रिलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है वो होता है frequency by column total. Okay, so अब इसके बाद हम देखेंगे कि कॉलम रिलेटिव फ्रीक्वेंसीज और रो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी को यूज़ करके हम किसी भी दो वेरिएबल के बीच एसोसिएशन कैसे चेक कर सकते हैं, राइट। तो हमारा क्वेश्चन है कि जब हम कह रहे हैं कि दो वेरिएबल एसोसिएटेड है एक दूसरे से, तो इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब है कि अगर हमारे पास किसी एक वेरिएबल का इंफॉर्मेशन है तो वो हमें दूसरे वेरिएबल के बारे में कुछ बता सके, राइट। तो इस, अगर ऐसा होता है तो हम कहते हैं कि दो वेरिएबल एक दूसरे से एसोसिएटेड है। सो, तो अगर हमें चेक करना है कि दो categorical वेरिएबल एसोसिएटेड है, उसके लिए हम रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज और कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज जो हम इसके पहले यूज़, जो इसके पहले हमने डिस्क्राइब किया है उसको यूज़ करेंगे ये चेक करने के लिए। ओके, तो हम क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं कि अगर row relative frequencies are the same for all the rows then we say the two variables are not associated with each other, right? तो हम क्या कह रहे हैं कि अगर दो, अगर रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज हर एक रो के लिए, राइट, हर एक रो के लिए अगर रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज सेम आते हैं तो हम कहेंगे कि दो वेरिएबल्स एक दूसरे से एसोसिएटेड नहीं हैं। उसी तरह अगर हम कॉलम्स की बात करें, कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी की, तो अगर हमारे कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज हर एक कॉलम्स के लिए सेम आ जाते हैं तो हम कहते हैं कि दो वेरिएबल्स एक दूसरे से एसोसिएटेड नहीं है।
अब नेक्स्ट है कि अगर दोनों अगर हमारे कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज या फिर रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज हर एक कॉलम्स और रोज के लिए सेम आ रहे हैं तो वो एसोसिएटेड नहीं है। लेकिन किस केस में वो एसोसिएटेड होगा? तो अगर रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज या फिर कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज अगर डिफरेंट है फॉर सम रोज और सम कॉलम तब हम कहेंगे कि हमारा दो वेरिएबल एक दूसरे से एसोसिएटेड है ओके तो अगर हमारे रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज या फिर कॉलम रिलेटेड फ्रिक्वेंसीज अगर डिफरेंट होते हैं किसी कुछ रोज़ में लाइक like, कुछ रोज़ में या फिर कुछ कॉलम्स में तो हम कहेंगे कि हमारे दो वेरिएबल जो है वो एक दूसरे से एक दूसरे से एसोसिएटेड है। तो अब हम एग्जाम्पल देखते हैं जो लास्ट हमने एग्जाम्पल देखा था। तो ओनरशिप ऑफ स्मार्टफोन और जेंडर की जब एसोसिएशन की बात कर रहे थे तो हमारे पास ये कंटिजेंसी टेबल था राइट तो इस कंटिजेंसी टेबल में हम देख सकते हैं कि हमारे पास आ, अगर हम रो टोटल की बात करें रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी की बात करें तो 22 तो ये हमारा 22 या फिर 23 परसेंट है कुछ ये हमारा 77 परसेंट है राइट उसी तरह सेकेंड रो की बात करें तो ये 25 और 75 है और थर्ड जो है वो 24 है और 76 है राइट मतलब कि अगर हम फीमेल कैटेगरी की बात करें ओके तो फीमेल कैटेगरी में कुछ 23 परसेंट स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे और कुछ 77 परसेंट स्मार्टफोन ओन कर रहे थे, जबकि मेल कैटेगरी में कुछ 25 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे और 75 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन कर रहे थे। और ओवरऑल हमारा जो ट्वेंटी फोर परसेंट हमारे जो पार्टिसिपेंट थे वो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे और 76 परसेंट स्मार्टफोन ओन कर रहे थे ओके तो हम देख सकते हैं कि हमारा जो ओनरशिप ऑफ स्मार्टफोन है वो कंसिस्टेंट है जेंडर के साथ। तो हमारे जेंडर कंसिस्टेंट है जेंडर के साथ क्योंकि हमारे 24 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे और 76 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन कर रहे थे। और ये ओवरऑल लाइक रफली सिमिलर है जब हम मेल पॉपुलेशन और फीमेल पॉपुलेशन की बात करें राइट तो uh, इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर uh, हमारे हमारा जो दो वेरिएबल है ओनरशिप ऑफ स्मार्टफोन और जेंडर वो एक दूसरे से एसोसिएटेड नहीं है। उसी तरह जब हम कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज की बात करें सेम एग्जाम्पल के लिए हमने ये हमारा रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज था राइट ये था रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी ये है कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज तो इस कॉलम में हम क्या देख रहे हैं कि 24 पीपल जो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे उनमें से कुछ 42 परसेंट फीमेल थे और हमारे पास 58 परसेंट मेल पॉपुलेशन था। और जब हम आ, उस ग्रुप की बात करें जो स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं उनमें से कुछ 45 percent people smart female category से थे और 55 परसेंट पीपल मेल कैटेगरी से थे। और ओवरऑल पॉपुलेशन भी हमारा जो 100 का था उसमें से कुछ 44 परसेंट फीमेल थे और कुछ 56 परसेंट मेल पॉपुलेशन था। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो है हमारा कंसिस्टेंट है विथ ओवरऑल पॉपुलेशन। तो हमारे पूरे पॉपुलेशन में, ओवरऑल पॉपुलेशन में 44 परसेंट फीमेल और 56 परसेंट मेल थे और ये कंसिस्टेंट है with gender, right, with ownership of, और ये कंसिस्टेंट है ये number owner with ownership of smartphone. तो 76 पीपल जो स्मार्टफोन ओन कर रहे थे उसमें से भी कुछ 45 45 परसेंट रफली स्मार्टफोन, कुछ 45 परसेंट रफली फीमेल थे और कुछ 55 परसेंट मेल थे। और उसी तरह 24 पीपल जो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे उसमें से भी कुछ 42 परसेंट फीमेल थे और कुछ 58 परसेंट मेल थे। तो यहाँ भी हमारा जो कॉलम रिलेटिव फ्रीक्वेंसीज है वो सेम है फॉर ऑलमोस्ट सेम है for all the columns, right, for all the columns ये सेम है। तो हम कहेंगे कि हमारा दो वेरिएबल्स एक दूसरे से एसोसिएटेड नहीं है। अब हम चलते हैं ओके, अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल में देखते हैं, राइट। तो हमारा जो नेक्स्ट एग्जाम्पल था वो था ownership of smartphone with income level. तो ये हमारा अगेन रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी है और ये सेकेंड टेबल हमारा कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी है। ओके, सो अब पहले टेबल में हम देख सकते हैं कि हमारे पास हाई इनकम ग्रुप में से कुछ 10 परसेंट पीपल के पास ही स्मार्टफोन नहीं है, जबकि 90 परसेंट पीपल के पास स्मार्टफोन है। और वही जब हम लो इनकम ग्रुप पीपल की बात करें तो उनमें से 64 परसेंट पीपल के पास स्मार्टफोन नहीं है और कुछ 36 परसेंट लोगों के पास ही स्मार्टफोन है। तो अब जब हम कंपेयर करें तो हाई इनकम ग्रुप से कुछ 10 परसेंट पीपल ही स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं, जबकि low medium low low income group से हम ये नंबर 64 परसेंट तक जा चुके हैं। उसी तरह जब हम high income category sorry smartphone own करने की बात करें तो हाई इनकम ग्रुप में कुछ 90 परसेंट पीपल स्मार्टफोन ओन कर रहे थे, जबकि लो इनकम ग्रुप में कुछ 35 परसेंट पीपल ही स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कैसे इनकम और इनकम लेवल और ओनरशिप ऑफ स्मार्टफोन डिपेंड कर रहा है, कैसे एक दूसरे से कनेक्टेड है या एसोसिएटेड है, राइट।
उसी तरह जब हम कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी की बात करें, जब हम कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी देखेंगे तो यहाँ पे कुछ 38 परसेंट थर्टी एट पीपल जो स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे, उसमें से बस पाँच परसेंट पीपल ही, पाँच परसेंट लोग ही हाई इनकम कैटेगरी से थे, जबकि कुछ सेवेंटी वन परसेंट पीपल और seven twenty three twenty five twenty four percent people medium और लो कैटेगरी से है। और जब हम आ, और जब हम उस ग्रुप को देखें जो स्मार्टफोन ओन कर रहे थे, उसमें से eight percent people low income category से थे, जबकि कुछ twenty nine percent people high income category से थे और sixty three percent people medium category से थे। तो यहाँ से भी हम देख सकते हैं कि टोटल मीन्स कैसे ये जो इनकम लेवल और ओनरशिप ऑफ स्मार्टफोन है वो चेंज हो रहा है, कि कैसे ओनरशिप ऑफ स्मार्टफोन जो है वो इनकम लेवल के साथ चेंज हो रहा है। ओके, तो इस इस एग्जाम्पल के लिए हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि इनकम और स्मार्टफोन जो है वो एक दूसरे से एसोसिएटेड है, राइट।
तो हमने देखा कि कैसे हम रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी और कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी को यूज़ करके हम किसी भी दो categorical वेरिएबल के बीच एसोसिएशन चेक कर सकते हैं। हमने ये भी देखा कि अगर हमारा रो रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी या फिर कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी हर एक रो और कॉलम के लिए सेम आता है तो हम कहते हैं कि हमारे वेरिएबल के बीच एसोसिएशन नहीं है। वहीं अगर हमारे रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी या फिर कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसी हर एक रोज और कॉलम्स के लिए डिफरेंट थे तो हमने देखा कि हमारे वेरिएबल्स के बीच एसोसिएशन है। तो अब हम इसको, अगर हमें इसे विजुअली रिप्रेजेंट करना है तो उसके लिए हम स्टैक बार चार्ट यूज़ करेंगे और स्टैक बार चार्ट को हम सेगमेंटेड बार चार्ट भी कहते हैं। तो इसको हम सेगमेंटेड बार चार्ट भी कहते हैं। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं कि बार चार्ट क्या है। तो जब हम बार चार्ट की बात कर रहे थे तो हमने देखा था कि बार चार्ट को हम किसी भी categorical डेटा को समराइज करने के लिए यूज़ करते हैं। स्पेशली उसको तब यूज़ करते हैं जब हमारा इंटरेस्ट हर एक कैटेगरीज के काउंट को जानना होता है। तो बार चार्ट में जो हर एक कैटेगरी का, हर एक कैटेगरी के लिए जो बार का लेंथ होता है वो लेंथ हमें उस कैटेगरी की फ्रीक्वेंसी बताता है, राइट। तो अगर हम इस एग्जाम्पल की बात करें gender versus ownership of smartphone, तो हमने देखा था कि हमारे पास टोटल फीमेल जो है वो 44 थे और मेल जो है वो 56 थे। ओके, तो अगर हमें इसके लिए बार चार्ट बनाना है तो हम क्या करेंगे, तो फीमेल हमारे पास टोटल 44 है और मेल हमारे पास 56 है। ये 44 और 56 तो ये हमारा बार चार्ट हो गया इन कैटेगरीज के लिए, फीमेल और मेल कैटेगरी के लिए। अब स्टैक बार चार्ट क्या होता है? तो स्टैक बार चार्ट तो स्टैक बार चार्ट जो है वो काउंट तो रिप्रेजेंट करता है हर एक हर एक कैटेगरी के लिए, उसके अलावा हर एक बार को हम फर्दर तोड़ते हैं स्मॉलर सेगमेंट में। तो हम इस एग्जाम्पल में अगर देखें तो हमारे पास यहाँ पर फीमेल कैटेगरी और मेल कैटेगरी, तो फीमेल 44 थे और मेल 56 थे, 44 56। अब हमने क्या देखा था कि फीमेल कैटेगरी में भी हमने दो पार्ट इसको डिवाइड किया था, राइट। तो हमारा दूसरा वेरिएबल था ओनरशिप ऑफ स्मार्टफोन, और इस वेरिएबल के लिए हमारे पास दो कैटेगरीज थे, यस एंड नो। तो जो लोग स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं और जो लोग स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं। तो अब इस फीमेल कैटेगरी में हम देखेंगे कि कितने लोग स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं और कितने लोग स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं। तो वहाँ पर हमारे पास 34 फीमेल स्मार्टफोन ओन कर रहे थे और कुछ टेन कुछ 10 पीपल स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे थे। वहीं मेल कैटेगरी में हमारे पास था कि कुछ 42 लोग स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं और कुछ 14 लोग स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं, राइट। तो अब इस डेटा को, इस इन कैटेगरीज का जो फ्रीक्वेंसी है, इसको हम इन बार्स में शो करेंगे। तो हम क्या कह रहे हैं कि हर एक बार को हम फर्दर स्मॉलर सेगमेंट में तोड़ रहे हैं। तो ये जो फीमेल कैटेगरी है इसको हम अब दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे, एक यस के लिए और एक नो के लिए। तो सपोज that कि ये हमारा यस कैटेगरी है, बस 34 पीपल है जो स्मार्टफोन, 34 फीमेल है जो स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं, तो ये यस कैटेगरी है। और मेल उसी तरह हम मेल में भी कर सकते हैं। तो मेल कैटेगरी में हमारे पास कुछ 42 पीपल स्मार्टफोन ओन कर रहे थे, ओके। तो हमने इस हर एक बार को फीमेल और मेल के लिए जो बार्स थे उनको हमने फर्दर दो सेगमेंट में स्प्लिट कर दिया, एक यस के लिए और मान लो कि ये हमारा, मान लेते हैं कि ये हमारा नो कैटेगरी है और ये हमारा नो कैटेगरी है। इसको हम मे बी दूसरे कलर से शो कर सकते हैं। हमारा नो है, ये हमारा नो है, ओके। अब हम क्या कह रहे हैं कि हर एक सेगमेंट जो है वो फर्दर रिप्रेजेंट कर रहा है उस पर्टिकुलर कैटेगरी का क्या फ्रिक्वेंसी है, राइट। तो ये जो हमारा, अगर हम इस सेगमेंट की बात करें तो हमने फीमेल कैटेगरी को दो सेगमेंट में डिवाइड किया, एक यस और नो। तो अब ये जो सेगमेंट है हमारा, राइट, ये जो यस का सेगमेंट है, अब ये एक कैटेगरी है, ये ये कैटेगरी क्या है? यस तो इस सेगमेंट का फ्रीक्वेंसी क्या है? इस कैटेगरी की फ्रीक्वेंसी क्या है? वो ये रिप्रेजेंट करता है। ओके तो ये हमारे 34 फीमेल स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं और कुछ 14 फीमेल स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे हैं। तो इसी तरह से हम मेल के लिए भी देख सकते हैं। और इसको हम, इस स्टैक बार चार्ट को हम सेगमेंटेड बार चार्ट भी कहते हैं। अब इसको हम कैसे गूगल शीट में प्लॉट कर सकते हैं वो देखते हैं। तो ये हमारा डेटा था जो कि gender versus ownership of smartphone है। अब इसके लिए हमने कंटिजेंसी टेबल बनाया था राइट तो अगर इस डेटा सेट के लिए हमें स्टैक बार चार्ट क्रिएट करना है तो हम क्या करेंगे? इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस कंटिजेंसी टेबल को। फिर इंसर्ट में जाकर चार्ट पे क्लिक करेंगे और चार्ट में हम यहाँ पर स्टैक कॉलम चार्ट देख सकते हैं राइट तो ये हमारा स्टैक बार चार्ट है। तो यहाँ पर हमारे जो दो कैटेगरीज थे फीमेल और मेल्स उसके लिए हमारे पास बार्स है और कुछ 44 फीमेल हमारे पास थे और मेल फिफ्टी सिक्स और ये जो रेड कलर है वो ये डिनोट कर रहा है कि आ, इतने फीमेल्स इतने फीमेल स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे थे और यहाँ पर मेल कैटेगरी के लिए जो रेड कलर है वो भी यही डिनोट कर रहा है कि इतने लोग फीमेल मेल कैटेगरी से स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे थे और वहीं ब्लू कलर जो है वो स्मार्टफ़ोन ओन नहीं करने वाले लोगों के लिए ओके तो यहाँ पे जो ब्लू रिप्रेजेंट कर रहा है वो ये कर रहा है कि इतने लोग इतने लोग फीमेल कैटेगरी से स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे हैं। तो ये हमारा स्टैक बार चार्ट है। तो ये हमारा स्टैक बार चार्ट है। ओके तो इस स्टैक बार चार्ट से हम क्लियरली देख सकते हैं कि जो हमारे प्रोपोर्शन थे फीमेल और मेल कैटेगरी में जो स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे थे, वो ऑलमोस्ट सिमिलर है। उसी तरह जो प्रोपोर्शन इन दो कैटेगरीज में स्मार्टफ़ोन ओन नहीं कर रहे थे, वो भी ऑलमोस्ट सेम है। तो ये एक अच्छा वे है, एक अच्छा ग्राफिकल वे है किसी भी दो categorical वेरिएबल के बीच एसोसिएशन चेक करने का। तो अब नेक्स्ट आता है हमारा hundred percent stack bar chart. तो हम गूगल शीट में देखते हैं इसको कि हम कैसे hundred percent stack bar chart plot कर सकते हैं। तो यहाँ पर स्टैकिंग में जो हम देखें तो ये हमारा स्टैंडर्ड स्टैकिंग है। तो अगर हम इस पर क्लिक करें और 100 परसेंट कर दें तो हमें 100 परसेंट स्टैक बार चार्ट मिल जाएगा। अब इस 100 परसेंट स्टैक बार चार्ट से हम क्लियरली देख सकते हैं कि हर हर एक कैटेगरी का जो प्रोपोर्शन है वो ये दोनों कैटेगरी का जो प्रोपोर्शन है येस और नो का वो सेम है राइट तो यहाँ से हम इजीली बता सकते हैं कि इन दो कैटेगरीज के बीच इन दो वेरिएबल के बीच एसोसिएशन नहीं है।
अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। तो ओके तो हम क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं कि hundred percent stack bar chart जो है वो यूजफुल है जब हमें पार्ट टू होल रिलेशनशिप जानना हो राइट तो अब जो हमारा सेकंड एग्जाम्पल था वो क्या था? वो हमारा income versus ownership of smartphone था। तो उस एग्जाम्पल के लिए हमने स्टैक बार चार्ट यहाँ पे प्लॉट किया है। अब यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो हमारा जो कोडेड वन है, ये हमारा हाई इनकम ग्रुप है। ये हमारा हाई इनकम ग्रुप है। हमने वन से हाई इनकम ग्रुप को कोड किया था, टू से मीडियम इनकम ग्रुप को कोड किया था और थ्री से लो इनकम ग्रुप को कोड किया था। ओके, तो ये हमारा मीडियम है, ये हमारा लो है। इस स्टैक बार चार्ट से हम क्लियरली देख पा रहे हैं कि हाई इनकम ग्रुप में ज़्यादा लोग हैं जो स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं as compare to the low income group. वहीं मीडियम कैटेगरी में, मीडियम कैटेगरी में जो लोग स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं और स्मार्टफोन ओन नहीं कर रहे हैं वो ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो इसके लिए हम पहले गूगल शीट में देखते हैं स्टैक बार चार्ट। तो ये हमारा डेटा सेट था, राइट? ये हमारा, ये हमने कंटिजेंसी टेबल बनाया था इस डेटा सेट के लिए। तो फिर से स्टैक बार चार्ट क्रिएट करने के लिए हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और इंसर्ट में जाकर, सॉरी, इंसर्ट में जाकर चार्ट पे क्लिक करेंगे तो हमें स्टैक बार चार्ट मिल गया, राइट? तो यहाँ पर जो वन है ये हमारा इनकम, हाई इनकम ग्रुप के लिए है, कैटेगरी टू जो है वो लो इनकम ग्रुप के लिए, मीडियम इनकम ग्रुप के लिए है और ये थ्री जो है वो लो इनकम ग्रुप के लिए है। अब इसके लिए हम जब स्टैकिंग हंड्रेड कर देंगे तो हम देखते हैं कि यहाँ पर हम इस stack hundred percent stack bar chart से हम देख पा रहे हैं कि इस हाई इनकम ग्रुप में ऑलमोस्ट हाई इनकम ग्रुप में हाई हाई इनकम ग्रुप में जो प्रोपोर्शन है लोगों का जो स्मार्टफोन ओन कर रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा है as compare to medium and the low income group. तो इस स्टैक बार चार्ट से हम क्लियरली देख पा रहे हैं कि इन वेरिएबल के बीच ownership of smartphone versus income of the people, ये यहाँ पर एसोसिएशन है, राइट? तो जब हमने स्टैक बार चार्ट की बात की तो हम यहाँ पर जैसे हम बार चार्ट में ऑर्डर मेंटेन करते हैं, हमें स्टैक बार चार्ट में भी ऑर्डर मेंटेन करना है। तो यहाँ पर हमने या तो लो मीडियम हाई या फिर हाई मीडियम लो, ठीक है? तो यहाँ पर हमने ऑर्डर मेंटेन किया है।
तो इस स्टैक बार चार्ट से हम देख पा रहे हैं कि हमारे जो हाई इनकम ग्रुप में जो लोग स्मार्टफ़ोन ओन कर रहे हैं, उनका प्रोपोर्शन बहुत ज़्यादा है as compare to low income group. तो यहाँ इस स्टैक बार चार्ट से हम कह सकते हैं कि इन तीन income versus ownership of smartphone के बीच एसोसिएशन है। तो आ, हम 100 परसेंट स्टैक बार चार्ट जब भी हमें कैटेगरीज को कंपेयर करना हो तो उनके लिए यूज़फुल होता है। तो हमने इस सेक्शन में क्या देखा? हमने देखा कि कैसे अगर हमारे पास कोई भी दो categorical वेरिएबल है तो कैसे उसको हम रो रिलेटिव फ्रिक्वेंसी और कॉलम रिलेटिव फ्रिक्वेंसीज के हेल्प से उसको समझ सकते हैं कि उन दो वेरिएबल के बीच एसोसिएशन है या नहीं। और हमने इस एसोसिएशन को समझने के लिए स्टैक बार चार्ट हमने देखा कि स्टैक बार चार्ट क्या होता है और उसको यूज़ करके हम कैसे एसोसिएशन चेक कर पाते हैं। Thank you.